तो दोस्तों आज है टेंथ सितंबर 2023, बात करेंगे इस वीडियो पे कुछ इंपॉर्टेंट शेयर्स के ऊपर, कुछ इंपॉर्टेंट अपडेट्स है, कुछ इंपॉर्टेंट न्यूज़ है। तो चलिए एक करके कवर करते हैं। तो सबसे पहले हम बात करेंगे निफ्टी फिफ्टी में मौजूद पावर सेक्टर का दिग्गज company Power Grid Corporation of India Limited share के बारे में। लास्ट डे शेयर में आधा परसेंट जस्ट ऊपर 0.66% ऊपर आके क्लोजिंग दिया दो सौ अट्ठावन रुपये सत्तर पैसे पे। अब देखिए आज से लगभग कुछ टाइम पहले कंपनी ने अपने शेयर होल्डर के लिए बोनस शेयर का अनाउंसमेंट किया था, याद कीजिए one is to three ratio में, ठीक है। तो उसका एक्स डेट जो है काफ़ी नज़दीक पहुंच चुका है, यानी आप अगर कल 11 तारीख को, ठीक है, अगर आपने खरीद लिया तभी जाके आप एलिजिबल शेयर होल्डर बन जाएंगे ये one is to three ratio में बोनस पाने के लिए। इसका मतलब क्या है? इसका मतलब ये है आपके पास अगर तीन शेयर है पावर ग्रिड का तो उसके साथ आपको एक बोनस दिया जाएगा, यानी जो तीन शेयर है एक्स डेट के बाद अगर आप एलिजिबल शेयर होल्डर है तो तीन बन जाएगा चार में, छः है तो आठ बन जाएगा। तो इसी रेशो में बेसिकली आपको बोनस अलॉट मिलेगा। अब बात करेंगे कंपनी का क्या बेनिफिट है, क्या आ, मतलब डिसएडवांटेज एडवांटेज। तो बात करते हैं पावर ग्रिड एक सरकारी कंपनी होने के कारण देखिए लास्ट कुछ टाइम से हमने देखा पीएसयू शेयर में खास करके काफ़ी बढ़िया मूवमेंट देखने को मिला। जैसे कि आप देख सकते हैं एक महीने पे ऑलमोस्ट साढ़े पाँच परसेंट चल चुका है, छः महीने की बात करें चौदह पंद्रह परसेंट चल चुका है। और उससे भी ज़्यादा एडवांटेज वाला पार्ट यह है कि कंपनी बहुत अच्छा डिविडेंड पे करता है, वैल्यूएशन काफ़ी सस्ते वैल्यूएशन में मिल जाएगा। तो देखिए इसके ऊपर आप प्रॉपर स्टडी करना, एनालाइज करना, उसके बाद देखिए इन्वेस्ट करना ना करना आपके ऊपर डिपेंड करता है। बट एक चीज़ मैं बोलूँगा कि कोई भी शेयर में बोनस, स्प्लिट या डिविडेंड के ऊपर बेस करके कभी इन्वेस्ट मत करना। अगर आपको लॉन्ग टर्म के लिए होल्ड करना है तभी जाके इन्वेस्ट करना, ठीक है। नेक्स्ट हम बात करेंगे विप्रो लिमिटेड। तो विप्रो लिमिटेड के ऊपर आज संडे के दिन एक बहुत अहम खबर आया। तो देखिए लास्ट डे वैसे तो देखा जाए बहुत सारे IT sector में तेज़ी भी देखने को मिला शेयर्स के अंदर, जैसे कि परसिस्टेंट हो गया, Infosys हो गया, उसमें तेज़ी था। विप्रो के अंदर अनफॉर्चुनेटली फ्राइडे के दिन गिरावट देखने को मिला, ऑलमोस्ट 0.54% गिरावट के साथ शेयर क्लोजिंग दिया था। चलिए सबसे पहले मैं आपको न्यूज़ के ऊपर लेके चलता हूँ। तो आप देख सकते हो ये कब का न्यूज़ है, आज शाम को पाँच बज के बावन मिनट का न्यूज़ है। NCLAT dismiss insolvency plea against Wipro. तो एक्चुअली हुआ क्या था, यहाँ पे कुछ कंपनी के साथ विप्रो का कोर्ट केस चल रहा था, मतलब एक कंपनीज है विप्रो के अगेंस्ट में यहाँ पे प्लिया बोल सकते हो कि एक टाइप का पिटीशन फाइल किया था और फाइनली वो केस का नतीजा आउट हुआ। एनसीएलटी ने दोस्तों यहाँ पे आप देख सकते हो इसको डिसमिस कर दिया इस केस को, जो कि एक बहुत बड़ी जीत है खास करके विप्रो के लिए। और विप्रो की जीत मतलब ऑब्वियसली विप्रो की शेयर होल्डर की भी एक तरफा जीत है। और लास्ट डे हमने क्या देखा कि फ्राइडे के दिन एक तो देखिए बाजार में मतलब ग्लोबल मार्केट में डाउ जोन्स में भी थोड़ा पॉजिटिव में क्लोजिंग दिया था, खास करके कुछ इंडियन कंपनी जैसे कि Infosys के अंदर काफ़ी बढ़िया तेज़ी था एडीआर के अंदर। और उसके साथ साथ विप्रो का जो एडीआर वर्जन क्लोजिंग दिया था 5.1।
नाइन यूएसडी पे, ठीक है, लगभग 0.58% तेज़ी के साथ। अगर आप थोड़ा और गौर से देखोगे ये पोस्ट मार्केट में, मतलब देखिए इंडियन मार्केट क्लोज होता है साढ़े तीन बजे पे, उसके बाद पोस्ट मार्केट चलता है चार बजे तक, ठीक है। एडजस्टमेंट क्लोजिंग प्राइस आपको आधे घंटे का फ़र्क देखने को मिल सकता है। बट यूएस मार्केट में दोस्तों जो पोस्ट मार्केट है वो काफ़ी लंबा चलता है, लगभग डेढ़ से दो घंटे तक, ठीक है। तो पोस्ट मार्केट में हमने देखा जो शेयर है 0.19% और ऊपर पहुंच चुका है। तो I guess कि कल अगर सब कुछ ठीक ठाक रहा, ठीक है, मार्केट का अगर साथ मिल गया, यानी मार्केट का मूड जो है अगर पॉजिटिव रहा, तो I guess कि कल विप्रो के शेयर में एक अच्छा तेज़ी आ सकता है। और वैसे भी अगर देखा जाए शेयर एक जो पुराना रेजिस्टेंस लेवल था 420 से लेकर चार चार सौ पच्चीस के भीतर, उस लेवल को ऑलरेडी लास्ट ट्रेडिंग वीक में ब्रेक करके शेयर ऊपर आ चुका है। अभी अगर हम बात करें जो इंपॉर्टेंट रेजिस्टेंस है वो साढ़े चार सौ के लेवल पे, तो I think कि साढ़े चार सौ के लेवल अगर ब्रेक करके शेयर ऊपर पहुंच गया तो एक बढ़िया मूवमेंट आ सकता है। तो अभी के लिए मैं बोलूँगा इन्वेस्ट अगर आपको करना है तो 420 के आसपास आप चाहे तो इसमें एंट्री ले सकते हो, या तो अगर आप थोड़ा डिफेंसिव माइंडसेट की हो तो उस केस में साढ़े चार सौ का इंपॉर्टेंट लेवल जो है इसको ब्रेक करने के बाद तभी जाके इसमें इन्वेस्ट करना, ठीक। अब बात करेंगे एच एल के ऊपर। अब देखिए कल ऑब्वियसली डिफेंस सेक्टर बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट होने जा रहा है बिकॉज जी ट्वेंटी समिट की वजह से इस बार हमने देखा बहुत सारे बड़े छोटे डील साइन किया, ठीक है, इंडियन गवर्नमेंट ने दूसरे देश की जो सरकार के साथ। तो एच एल का यहाँ पे बहुत अहम भूमिका रहेगा। इसके पीछे एक वजह ये भी है कि आज की डेट पे, मतलब आज तो जी ट्वेंटी का आखिरी दिन था, तो आखिरी दिन पे दोस्तों एक और धमाकेदार अपडेट आया, मैं आपको दिखाता हूँ। सबसे पहले आप देख लीजिए न्यूज़ का सोर्स कहाँ पे है। तो ये न्यूज़ का सोर्स है I D R W यानी इंडियन डिफेंस रिसर्च विंग की ऑफिशियल वेबसाइट में, ठीक है। ये न्यूज़ का पब्लिश टाइम देख लीजिए आज का है दस तारीख को। J F seventeen, J F seventeen basically Pakistan और चाइना मिलके जो यहाँ पे एक फाइटर एयरक्राफ्ट मैन्युफैक्चर किया था उसका नाम है जे एफ सेवेंटीन। अभी तक क्या है कि नाइजीरिया जो देश है, अफ्रीकन एक कंट्रीज है नाइजीरिया, वो जे एफ सेवेंटीन को ऑपरेट करता था, ठीक है। बट नाइजीरिया भी दोस्तों इंडिया, इंडियन मेड यानी मेड इन इंडिया जो एच एल का प्रोडक्ट है एल सी एस तेजस के ऊपर इंटरेस्ट शो किया। ये बहुत बड़ी जीत है खास करके इस बार जी ट्वेंटी समिट के दौरान, क्योंकि हमने देखा इस बार दोस्तों साउथ अफ्रीकन जो यूनियन है, मतलब अफ्रीकन यूनियन, नेक्स्ट साल से दोस्तों जी ट्वेंटी नहीं जी ट्वेंटी वन हो जाएगा, क्योंकि वहाँ पे शामिल हो जाएगा और कहीं ना कहीं इसके पीछे वजह भी खुद भारत है। तो जिस वजह से एक बहुत बड़ी जीत है इस बार भारत के लिए, और खास करके डिफेंस सेक्टर के अंदर एक बहुत बड़ा बूस्ट आपको देखने को मिल सकता है, क्योंकि बहुत सारे अलग अलग देश जैसे कि फ्रांस हमने देखा, यूके देखा, ऑलरेडी यूके हो गया, ठीक है, ये सारे जो देश है बड़े छोटे बहुत बड़े बड़े यहाँ पे एग्रीमेंट और डील्स वगैरह साइन किया। तो जिस वजह से कल मैं आपको स्ट्रांगली रिकमेंड करूँगा, खास करके जो बड़े डिफेंस सेक्टर की कंपनीज है, चाहे हम बात करें एच एल, चाहे हम बात करें मझगांव डॉक, चाहे हम बात करें डिफेंस सेक्टर से ऊपर काम करते हैं एल टी, लार्सन एंड टुब्रो, इस टाइप की शेयर के ऊपर आपका स्पेशल फोकस होना चाहिए। इसके साथ साथ और भी बहुत सारे छोटे कंपनीज है, जैसे कि आपकी कोचिन शिपयार्ड हो गया, गार्डन रिच शिप बिल्डर हो गया, एमटार टेक्नोलॉजी हो गया, डेटा पैटर्न्स हो गया, जो कि same to same BDL हो गया, भेल हो गया, इस टाइप की कंपनी को भी अपने रडार में जरूर रखिए। तो बात करेंगे एच के अंदर क्या आपको कल इमीडिएटली बाई करना चाहिए। तो देखिए, कभी भी फोमो इन्वेस्टर या फोमो ट्रेडर मत बनना, बुरी तरह फंस जाओगे, पिट जाओगे आराम से। तो जिस वजह से जो इंपॉर्टेंट लेवल्स है उस लेवल के आने तक ही इन्वेस्ट करना। जैसे कि अगर कल शेयर में करेक्शन होता है, क्योंकि मार्केट है, मार्केट में कुछ भी हो सकता है, कुछ भी पॉसिबल है, तो लोअर साइड में आपका जो अभी बाइंग लेवल है 4050 के आसपास, और अगर शेयर ऐसा ना हो के ऊपर की तरफ मूव करते हैं तो मैं आपको बोलूँगा ऊपर जाने दीजिए, अच्छे से जाने दीजिए, जितना हो सके पाँच परसेंट दस परसेंट नेक्स्ट कुछ दिनों पे जाने दीजिए। उसके बाद जब शेयर यहाँ पे स्टेबल होगा, जैसे कि लास्ट कुछ टाइम से हमने देखा शेयर स्टेबल था, बहुत बार सबको बोल बोल के मैं थक गया था, लोग इन्वेस्ट नहीं कर रहा था, आज की डेट में शेयर चार हज़ार के ऊपर निकल चुका है, देख लीजिए आपके सामने एग्जाम्पल है। तो जब शेयर स्टेबल हो जाएगा तब इन्वेस्ट करना, राइट। अब बात करेंगे next important share IDFC first bank limited. तो इसके ऊपर तो बहुत सारे कमेंट आ रहा था कि सर आपने इसके पहले भी बहुत बार रिकमेंड किया था कि अभी क्या बाई करे फटाफट, क्योंकि शेयर प्राइस लगातार बढ़ता जा रहा है। अब देखिए जब मौका था तब लोग कुछ रिएक्ट नहीं करते, अब देखिए शेयर निकल चुके हैं, लोग अभी थोड़ा बहुत हिल डुल रहा है, ठीक है। तो IDFC first bank की बात करें, ये कुछ एक मतलब गिने चुने बैंक्स है जिसके अंदर वो पोटेंशियल है नेक्स्ट पाँच साल दस साल पंद्रह साल में आज की डेट पे H D F C bank, I C I C bank, Kotak Mahindra bank जिस लेवल पे खड़ा है उस लेवल तक पहुंचने का, ठीक है। अब देखिए ऐसे मैं हवा हवाई नहीं बोल रहा हूँ, अगर आप चेक कर सकते हैं इसका पूरा डेटा जो कासा रेशियो है बैंक्स का, ठीक है, मतलब क्रेडिट अकाउंट सेविंग अकाउंट का जो रेशियो है वो बड़े बैंक जैसा है, उसके साथ साथ नीम जो है वही बड़े बैंक जैसा है, Net N P A non performing asset या ग्रॉस एन पी ए का परसेंटेज भी लगातार ड्रॉप हो रहा है, बहुत ही प्रॉफिटेबल बैंक है, वैल्यूएशन एकदम डिसेंट है, तो कहीं ना कहीं इसके अंदर पोटेंशियल है। तो इसके बारे में मैं बोलूँगा अगर आपका मिनिमम 10 साल 15 साल का टारगेट है तो I D F C first bank के अंदर आप चाहे तो एस I P के थ्रू भी इन्वेस्ट कर सकते हो, सिस्टमेटिक इन्वेस्टमेंट प्लान के थ्रू, या तो आप बोल सकते हो बाई ऑन डिप्स में 4-5 परसेंट अगर करेक्शन में मिला तभी भी यहाँ पे आप इन्वेस्ट कर सकते हो, ठीक है। ये मेरे तरफ से आपको सजेशन रहेगा। बाकी देखिए पैसा आपकी तो फाइनल डिसीजन आपको लेना पड़ेगा। अब चलिए देख लेते हैं एक से बढ़कर एक धमाकेदार IPO दोस्तों बाजार पे लॉन्च होगा। ऑलरेडी लास्ट ट्रेडिंग वीक से ओपन हो चुका बहुत सारे इंपॉर्टेंट आईपीओस। तो देखिए यहाँ पे अपकमिंग ट्रेडिंग वीक पे एक और IPO बाजार पे ओपन होगा जिसका नाम है सेलकोर गैजेट्स, 45% प्रीमियम अभी से ही शुरू हो चुका है। उसके बाद कुंदन एडिलाइफ 40% प्रीमियम के साथ ट्रेड करा है। आर आर केबल 24%, ये मेन लाइन IPO है, इसको वो थोड़ा नोटिस रखना, मेन लाइन IPO 24% प्रीमियम काफ़ी बढ़िया। चदवा इंफ्रा ये भी बहुत जल्दी बाजार पे ओपन होगा, छिहत्तर परसेंट के प्रीमियम पहुंच चुका है। मेसन बल्ब्स, तो दोस्तों अगर आपने नहीं देखा इस टॉपिक को, मतलब मेसन बल्ब्स के ऊपर आज सुबह संडे मॉर्निंग साढ़े दस पे मैं एकदम कंप्लीट रिव्यू एक वीडियो पोस्ट कर चुका हूँ, तो प्लीज़ जाके चेकआउट कर लेना। इसका प्रीमियम काफ़ी बढ़िया चल रहा है, पैसा दुगना होने का पूरा पूरा चांस है। और उसके साथ साथ यहाँ पे देखिए जीवन राम, यहाँ पे और एक IPO 65% प्रीमियम चल रहा है। यूनी हेल्थ कंसल्टेंसी 24% की प्रीमियम, ई एम एस 60% की प्रीमियम, जुपिटर लाइफलाइन क्लोज हो चुका है 35% की प्रीमियम। कहाँ पैकेजिंग धमाकेदार रिस्पॉन्स मिला, 730 गुना सारे रिकॉर्ड को एकदम चीर फाड़ कर दिया, 90% प्रीमियम चल रहा है। प्रामा अच्छा प्रामारा प्रमोशंस 63% प्रीमियम चल रहा है। उसके साथ साथ Ratnaveer precision 45% premium, Rishabh instrument तेरह परसेंट प्रीमियम और लास्ट एंड आखिरी बेसिलिक्स फ्लाई स्टूडियो दो सौ छब्बीस परसेंट के प्रीमियम। और ये IPO जो है बहुत जल्दी मतलब कल बाजार पे दोस्तों लिस्ट होने जा रहा है, तो इसके ऊपर भी आपका स्पेशल फोकस होना जरूर चाहिए, ठीक है। तो ये दोस्तों हो गया आईपीओस के अपडेट। अब चलिए मैं आपको बात करूंगा लास्ट एंड आखिरी शेयर, बट उसके पहले अगर आपको वीडियो भी तक अच्छा लगा, इन्फॉर्मेटिव लगा, प्लीज़ दोस्तों वीडियो को लाइक करना और चैनल को सब्सक्राइब करके जरूर रखना इस टाइप की इन्फॉर्मेटिव वीडियो हर रोज़ पाने के लिए। तो BSE लिमिटेड के ऊपर क्या है, BSE लिमिटेड के ऊपर भी देखिए कुछ इंपॉर्टेंट अपडेट्स है। तो BSE के ऊपर अभी जो न्यूज़ निकल के आया, एक दिन पहले के अपडेट है, थोड़ा देख लीजिए। ये देखिए BSE और एनएसई आईएफएससी यूनिट में फाइल मर्जर प्लिया बाई सितंबर एंड। तो सितंबर एंड पे दोस्तों BSE और एनएसई की जो आईएफएससी यूनिट है, ध्यान से देखना और पढ़ना, टोटल नहीं मतलब एक्सचेंज दोनों यहाँ पे मर्ज होने की बात नहीं चल रहा, उसका जो आईएफएससी यूनिट है वो दोस्तों मर्ज हो सकता है मोस्ट प्रॉब्ली, ठीक है। इससे फ़ायदा दोनों ही एक्सचेंज को मिलेगा, ठीक है, वॉल्यूम बहुत ज़्यादा इन्हांस होगा और खास करके क्योंकि BSE एक लिस्टेड कंपनी है तो इसको तो सबसे ज़्यादा फायदा मिलेगा ही। और लगातार हमने देखा BSE के ऊपर जो डेरिवेटिव्स है यानी फ्यूचर एंड ऑप्शन, उस पर लगातार हमें डिमांड बढ़ रहा है, जिस वजह से शेयर के अंदर भी एकदम से तेज़ी देखने को मिला। बाकी इमीडिएटली मैं बोलूँगा इसमें कोई बहुत बड़ा डिसीजन मत लेना क्योंकि शेयर काफ़ी चल चुका है, ठीक है। शेयर को पहले वेट कर जा, मतलब थोड़ा बहुत स्टेबल होने दीजिए, वेट कीजिए, उसके बाद I think इसके साथ जा सकते हो। बाकी आपके पास अगर शेयर हो तो आराम से एंजॉय कीजिए, मल्टी बैगर रिटर्न मिल रहा है आपको, और क्या चाहिए। फिलहाल वीडियो को वाइंड अप करता हूँ, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो पे, तब तक के लिए टेक केयर, बाय बाय, जय हिंद।